Friends welcome back to my channel Learn With Fun Together. I am Sangeeta. आज की वीडियो मेरे व्यूवर्स की डिमांड पे रखी हुई है। यह मैंने अपने कुछ व्यूवर्स ने क्वेश्चंस रखे थे कि हम इसे क्या हैंड मूवमेंट से सिखा सकते हैं। सो फ्रेंड हाँ हम इसे हैंड मूवमेंट से सिखा सकते हैं। हैंड मूवमेंट से सिखाएँगे, लेकिन हम साउंड को भी पैरेलल लेके चलेंगे। ऐसा नहीं है कि हम साउंड को स्किप करेंगे और हम हैंड से ही सिखाएँ, हम दोनों को पैरेलल लेके चलेंगे तो बच्चे को बहुत अच्छे से लर्न हो जाती है। जैसा कि मैं आपको इस तरह से सिखाऊं, बता रही हूँ कि हम जब छोटी इक की मात्रा सिखाते हैं तो बच्चे को छोटी इक की मात्रा के लिए ये वाला हैंड जो हमारा लेफ्ट हैंड है वो इस तरह से रख के बताएँगे। छोटी इक की मात्रा हमारे लेफ्ट हैंड की साइड आती है और इस तरह से होती है। किस तरह से होती है? इस तरह से होती है और हमारे लेफ्ट हैंड की तरफ आती है। बड़ी ई की मात्रा कहाँ आती है? हमारे राइट हैंड की तरह आती है, तरफ आती है। आपको दिख रहा है ना कि पिक्चर में मैं किस तरह से दिखा रही हूँ कि राइट हैंड को इस तरह से जब हम बैंड करेंगे तो मात्रा की शेप बना रहा है। कैसी शेप बना रहा है? मात्रा की शेप बना रहा है। तो हम राइट हैंड की तरफ से जो मात्रा बनेगी वो कौन सी मात्रा होगी? बड़ी ई की मात्रा। कौन सी मात्रा होगी? बड़ी ई की मात्रा। और लेफ्ट हैंड की तरफ से जो मात्रा बनेगी वो कौन सी मात्रा होगी? छोटी ई की मात्रा। हम साउंड और हैंड मूवमेंट को दोनों को साथ लेके चलेंगे, हम किसी को भी स्किप नहीं करेंगे। अगर हमने इसमें किसी को भी स्किप कर दिया तो बच्चे को बहुत अच्छे से लर्न नहीं होगा। हमें बच्चे की बेटर लर्निंग बनाने के लिए दोनों को साथ लेके चलना है, right and left, left left and right, right side बड़ी और लेफ्ट साइड छोटी। सो फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे कुछ वर्ड है जिसके साथ हम ये करके देखते हैं, इन शब्द के साथ हम मात्रा का प्रयोग कैसे कर रहे हैं। जैसे सी ल सिल, दी न दिन, डी बी या डिबिया। इसी तरह से आप हाथ को बना के रखिए जब तक बच्चा करता है इ इ इ इ इ। इसी तरह से आप उच्चारण करेंगे छोटी ई की मात्रा का, लेकिन हैंड भी उसे इस तरह से बताएँगे। ई दी ल दिल, गी न गिन, बी टी या बिटिया। हम व्यंजन के साथ मात्रा को साथ पढ़ने के लिए बोलेंगे यहाँ पे। फिर हम इसी तरह से बाकी कराएँगे। बच्चा जब लिख रहा है कोई भी अक्षर तो एक की मात्रा जब आप करा रहे हैं तो इस हाथ को इसी तरह से उसके ऊपर रखवाइए, जिससे कि उसे इस मात्रा का अच्छे से ज्ञान हो जाए। यहाँ पे हमने बड़ी ई की मात्रा रखी है तो उसे कैसे कराएं? यहाँ पर हम हाथ को ऐसे करके रखेंगे और चीता, सीटी, की, कली, मछली, नीम, दही। इस तरह से आप जब कराएँगे तो बच्चे आप बहुत अच्छे से लर्न कर लेगा। सो फ्रेंड आई होप कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। इस तरह से बच्चे को कराते रहिए, बच्चे को बहुत अच्छे से समझ आएगा। आप बच्चे को इसी तरह से जब समझाएँगे, उसके हैंड्स के साथ मूवमेंट कराएँगे तो इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.